आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से केजे क्लासिस के यूटूब चैनल पर हाजी सितंबर महीने में बहुत सारी ड्यूडेट्स हैं तो अगर आप ये ड्यूडेट्स फोलो नहीं करते हो तो आपको बड़ा नुकसान हो सकता है सर क्या ड्यूडेट्स है चरा हमें बता दो भया कुछ ड्यूडेट्स तो कोमन है जो आपको पताई होगी जो नहीं पता उसके बारे में बताता हूँ पहली ड्यूडेट्स तो 13 सितंबर है 13 सितंबर भया किस चीज के आई एफफ बरने की डेट है ये आपको पताई है फिर उ 3B की बात करूँ तो भया 20 तारीक 3B की डेट होती है किन लोगों के लिए होती है जो लोग QRMP स्कीम में नहीं है अगली बार 10 तारीक और 13 तारीक और 20 तारीक अगर TDS TCS की रिटन है या ISD की रिटन है यह तो है नोर्मल डेट इस बार कुछ important डेट है पहली डेट क्या है 30 सितंबर 30 सितंबर किसकी अगर आपका रिवोकेशन आपको फाइल करना है तो उसकी डेट 30 सितंबर है यह जो नई नोटिफिकेशन आई है इसके बारे में हमने डेटेल में अपनी मैगजीन में डाल दिया है साथ तारीक TDS की डेट तो होती ही है लेकिन इस बार 15 तारीक हाजी 15 तारीक किस चीज की डेट है advanced TCS की डेट है अगर आपने advanced TCS को टाइम पे नहीं वरा तो आपके ओपर interest लग जाएगा इसके अलावा बात करता हूँ कि 30 तारीक जो last date है किसकी है ITR की date sir ITR की date portal तो सही से चली नहीं रही भाई हाँ बिल्कुल आपकी बात सही है portal सही से नहीं चला ITR की date extend होने के 100% chance है लेकिन फिर भी 30 September ITR की date है तो अगर portal आपका चलता है तो अपनी 2410 ITR जो आपकी importance है वो जरूर फाइल कर दे इसके अलावा अगर आप किसी company में director है तो director के लिए एक DIRC ठीक है DIR 3 फाइल करना पड़ता है अगर आप ये फाइल नहीं करते हैं तो आपको penalty लग जाती है तो अगर आप किसी company में है director है तो आप ये 30 सितंबर तक अपना ये फाइल कर दे DIR 3 फोर्म otherwise आपको penalty लग जाएगी इसके अलावा miscellaneous date भी है आप इसे check कर सकते हैं सर कहां से check करेंगे भाई हमारी magazine से check करोगे सितंबर edition की magazine हमारी आ चुकी है सर इसका content क्या है भाई इसका content notification number 32, 33, 34 जो IT उसका हमने पूरा simplified form में with example आपको बताया इसके अलावा हमने दो case लोग को यहाँ पर discuss करा है एक तो डिम distributor वाले को और एक सिरी राजिंदर इस्टील अगर आपके ITC में कोई दिक्कत है तो ये दोनो case low को आप अच्छे से read कर लीजेगा इसके अलावा जो हमारा सितंबर का महीना होता है बहुत important होता है GST के angle से सर GST के angle से कैसे important होता है सितंबर तक आप adjustment कर सकते हो कई चीजों की तो किन-किन चीजों की सितंबर में adjustment करनी है ये सारी बाते हमने इसके अंदर लिखी है rule 59.6 जो portal पे implement हो गया है वो कैसे होगा ये भी हमने लिखा है GSTR 1 फाइल करते समय अगर आपको HSN में कोई दिक्कत आ रही है उसे कैसे ठीक करें वो भी हमने लिखा हुआ है अगर हम income tax की बात करें कि income tax का portal नहीं चला तो आपको क्या do and don'ts करने है क्या do and don'ts आपको करने है मतलब क्या चीज करनी है क्या चीज नहीं करनी ये भी हमने इस magazine में लिखा है जिसे पढ़कर आप अपना time save कर सकते हैं और income tax पर अच्छे से काम कर सकते हैं इसके बाद जो CBDT ने date exchange करी थी 39 अगस्त को ये भी हमने इसके अंदर लिख कर दिया है इसके अलावा अगर आप stock market में है या आपका कोई client stock market में है तो उसकी taxation कैसे होती है वो हमने इसके बारे में लिखा है और इसके अलावा जो हमारा 26 AS है 26 AS में कुछ change जाएं उसके बारे में हमने आपको बताया last में जो हमारा whole marking होता है gold के उपर जो whole marking की नई scheme आई है उसके बारे में कुछ questions हमने इसमें लिखे हैं तो ये वाली magazine आपके लिए बहुत ही अच्छी होने वाली है अगर आपने अभी तक subscribe नहीं कराई है तो इस number पर WhatsApp करके आप subscribe करा सकते हैं ठीक है जी आप इसकी sample copy ले सकते हैं sample copy आपको पुराने मंत्की मिलेगी अगर इस मंत्की चाहिए तो वो paid subscription होगा और आपने हमारा app तो डाउनलोड करी लिया होगा तो आप हमारा app डाउनलोड करके KJ Classes के नाम से Play Store से डाउनलोड करके अपनी knowledge को बढ़ा सकते हैं अगर आपकी GST में कोई query है तो आप हमारी paid membership भी ले सकते हैं अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मुझे comment box में लिख कर बताना जो हमारे magazine subscriber है वो हमें बताएं कि उन्हें magazine कैसी लगती है अगर magazine अच्छी लगती है और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे जादे से जादे लोगों तक share करें इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद thank you for watching